Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने वो टॉपिक लेके आ गया हूं जिसका आपको पूरे वीक में इंतजार रहता है, that is my weekly current affairs MCQ form. Okay, तो टेंथ मार्च से लेके सेवनटीन्थ मार्च तक की जो भी current affairs news में है उसको मैं एक सिंगल लेक्चर में कवर करूंगा, एक वीक का, जिसमें एमसीक्यू फॉर्म में कवर करूंगा। बट मैं आज आपको बताऊं, अगर आप लेक्चर देख रहे हो तो याद रखिएगा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर है। मतलब अभी तक के मैंने इतने सारे वीक के current affairs कराए, बट ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको एंड तक देखना, मेरा मानना है आपके एग्जाम में four to five question current affairs के डायरेक्टली इस लेक्चर से ही आएंगे, क्योंकि इस बार इस वीक में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट current affairs है। तो प्लीज मेरा मानना है इसको एंड तक जरूर देखना, क्योंकि चार या पांच क्वेश्चन सिर्फ इस लेक्चर से आने वाले हैं, तो आप इसका इंपॉर्टेंट समझ सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन कौन से वीकली क्वेश्चन न्यूज में है। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन, अब आप देखिए ये क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है, आते ही पहला क्वेश्चन मैंने बता दिया जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो क्या है? What is the rank of India in recently released Global Human Development Index 2022? Index of course 2022 का है, बट अभी रिसेंटली march 2024 में ये इंडेक्स पब्लिश हुआ है, याद रखिएगा। तो 2022 की रैंकिंग आई है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। ओके, और इंडिया की रैंकिंग क्या है, डायरेक्टली क्वेश्चन मैंने पूछा है, ठीक है। ये index UNDP United Nation Development Programme जो है वो पब्लिश करता है, और उसमें इस बार की इंडिया की रैंकिंग है 134। याद रखना क्या रैंकिंग है, 134। मैं आपको एक बात बता दूं, अगर हम 2021 की बात करें तो इंडिया की रैंकिंग 135 थी, तो आप देख सकते हैं उससे इंडिया की रैंकिंग कम हुई है, डेवलप हुई है, 134 की ओर हम आए हैं। तो लास्ट टाइम याद रखिएगा 2021 में 135 थी और अभी 134 हुई है। तो पुराना क्वेश्चन नहीं कि 2022 का क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, अभी ये रिलीज हुआ है, एग्जाम में आने के चांसेस के बहुत ज्यादा हैं। ओके, इंडिया क्लासीफाइड हुआ है मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, या मीडियम मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट में इंडिया क्लासीफाई हुआ है। ओके, अब इसके बारे में डिटेल्स याद रखिए मेरे ऑल लेक्चर्स में आपको मिलेगी। इससे इस टॉपिक पे मैंने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में पढ़ाया भी हुआ है, बट अभी एमसीक्यू फॉर्म में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता दो रैंक वन पर, रैंक वन पर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में कौन सी कंट्री, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। कुछ आप लोग को भी होमवर्क देता हूं, इसमें टू वे कम्युनिकेशन बना रहा है। और याद रखिए इंडिया की रैंकिंग 134 जो है इस बार, वो आउट ऑफ 193 कंट्रीज हैं। तो किसी किसी एग्जाम में ये पूछ लेते हैं कितनी कंट्रीज में रैंकिंग आई है, तो 193 कंट्रीज में। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन में आते हैं, again a very very important question. India ने रिसेंटली सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया है M I R V technology recently. Okay, तो किस मिसाइल का यूज किया गया है जिसमें M I R V technology का यूज किया? आप सोचोगे कि M I R V technology क्या है, ये भी मैं आपको बताऊंगा M I R V technology क्या है, बट पहले इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अग्नि फाइव। याद रखिए Agni five is the correct answer. M I R V का फुल फॉर्म मैं बताऊं तो that is multiple independent targetable re entry vehicle capability capabilities. Okay, आप सोचोगे सर ये क्या होता है, तो चलिए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं बहुत सिंपल में। आप देखिए यहां पर ये जो है वो एक सिंगल वॉरहेड है। आप देखिए यहां पर एक सिंगल वॉरहेड है, मतलब जब अटैक होगा तो एक टारगेट पर अटैक होगा। बट अगर आप ये वाला देखिए एम I R V मिसाइल देखेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे मल्टीपल वॉरहेड्स दिख रहे होंगे आपको। तो ये देखिए जब ये अटैक हो रहा है तो यहाँ मल्टीपल है, तो ये एक दो तीन मल्टीपल जगह पे आप अटैक कर सकते हैं। ओके, तो ये इंडिजीनियसली बिल्ड है। ओके, इंडिया में डीआरडीओ ने इसको डेवलप कर दिया, तो it's a great thing, first time indigenously develop Agni 5 missile जो एमआईआरवी टेक्नोलॉजी पे वर्क करी, इसको डीआरडीओ ने बनाया हुआ है। Okay, this is one of the important question. आप इंटरव्यू में जाएं, प्री में जाएं, मेंस में जाएं, कहीं भी जाएं, क्वेश्चन आपके पीछे साथ नहीं छोड़ने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओके, चलिए, इसलिए मैंने एक और क्वेश्चन इसी टॉपिक से कवर किया हुआ है। याद रखिएगा ये जो हमारा मेड इन फ्लाइट टेस्ट हो रहा था regarding Agni 5 missile with MIRV technology by DRDO, इसका कोड नेम क्या है? This is one of the again very important question, इसलिए मेरे थंबनेल में भी ये क्वेश्चन मैंने डाला हुआ है कि कोड नेम क्या था सक्सेसफुल मेड इन टेस्ट का। और ये प्राइम मिनिस्टर ने बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करके बताया है। इसका नाम था मिशन दिव्य अस्त्र। याद रखिएगा मिशन दिव्य अस्त्र इस कोड का कोड नेम था। Again a very important question, exam में क्वेश्चन आपको देखने को डायरेक्टली मिलेगा। ओके, तो correct answer option number A है मिशन दिव्य अस्त्र। ओके, याद रखिए मैंने कह रहा हूं ना, इस बार का Current Affairs के जो क्वेश्चन है ना बहुत अमेजिंग क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, you have to mark the correct answer. Correct answer option number C, that is 15th March. 15th March is the correct answer. इस बार की थीम भी मैं आपको बता देता हूं क्योंकि थीम भी इंपॉर्टेंट है। थीम है fair and responsible AI for consumers. तो अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं तो याद रखिए एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अभी स्पोर्ट्स की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ रणजी ट्रॉफी, डोमेस्टिक का सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट होता है, that is Ranji trophy. Ranji trophy 2024 title किसने जीता है, किसको हराया है, फाइनल कहां हुआ है, ये तीनों क्वेश्चन बनते हैं। जीता है इसको मुंबई ने। किसने जीता है? ऑप्शन नंबर बी मुंबई ने। हराया किसको है? हराया उन्होंने विदर्भा को। ओके, और मुंबई ने फोर्टी सेकेंड टाइटल था, ये याद रखिए रणजी ट्रॉफी का उनका फोर्टी सेकेंड टाइटल था। ये क्रिकेट का टूर्नामेंट है, जिसको नहीं पता ये क्रिकेट का टूर्नामेंट है, और फोर्टी सेकेंड टाइटल था। और इसको कैप्टन जो मुंबई को कर रहे थे वो थे रहाणे। ठीक है, तो रहाणे इसको कैप्टनसी कर रहे थे और ये फाइनल भी वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में ही हो रहा था। देन क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number six question, democracy report 2024 अभी रिसेंटली रिलीज हुई। मैंने पूछा इसको कौन रिलीज करता है, विच ऑफ द फॉलोइंग इसे रिलीज करते हैं। तो देखिए मैं बाकी ऑप्शंस इसलिए नहीं पढ़ता हूं क्योंकि आपको याद ना हो जाए, सीधा आप करेक्ट याद करो, मेरा एजेंडा ये होता है। तो इसमें ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। तो डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2024 अभी पब्लिश की गई है और इसको पब्लिश कौन करता है, रिलीज कौन करता है? करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, that is V Dem institute. याद रखिएगा D is the correct answer, that is V Dem institute. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अभी आपने रिसेंटली इलेक्शन कमिश्नर सुने होंगे कि नए इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए, उनकी इमेज भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। नए इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए। मैंने आपसे सीधा पूछा है Who among the following has recently been appointed as election commissioner in India? दो नए इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं, दोनों के यहाँ पर नाम देखिए मैंने लिख रखे हैं, आपको करेक्ट आंसर बताना है, ठीक है। अब देखिए मैंने कंफ्यूजिंग नाम लिख रखे हैं, इसमें सबको एक मिक्सअप बना रखा है, इसमें अगर याद हो तो ही बता पाए। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है सुखबीर संधू और गणेश कुमार जो है, याद देखिए दोनों की इमेज यहाँ बनी हुई है, बट बीच में आप देखिए कौन दिख रहा है आपको, चीफ इलेक्शन कमिश्नर दिख रहे हैं बीच में। ओके, तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए at present who is the chief election commissioner. दो इलेक्शन कमिश्नर तो मैंने बता दिया, option number B is the correct answer, that is Sukhbir Sandhu और गणेश कुमार। बट बीच में आपको हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर दिख रहे हैं, उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। इलेक्शन का टाइम है, ये आपको पता होना चाहिए। ओके चलिए, तो अब ये थ्री मेंबर बॉडी हो गई है। और एक और खास बात, इसका इलेक्शन, ये जो दो इलेक्शन कमीशन का इलेक्शन के मतलब इनका चुनाव कैसे होता है मैं आपको बता देता हूँ। एक सिलेक्शन कमेटी होती है, ठीक है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर इसको लीड करते हैं, उसके साथ दो लोग और होते हैं। एक होते हैं यूनियन मिनिस्टर, जो भी प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट करेंगे, जनरली अमित शाह जी को ही करेंगे, जो union minister prime minister nominate कर सकते हैं। और एक कांग्रेस के मतलब जो लीडर ऑफ अपोजिशन है उनके लीडर होंगे लोकसभा के, तो अभी आपको पता होगा दैट इज कांग्रेस है, तो लोकसभा के अधीर रंजन चौधरी जो हैं वो इसके मेंबर थे। तो तीन मेंबर हैं, दो तो सरकार की साइड के ही हैं, तो ये आपका तीन मेंबर, और फिर ये अपनी रिकमेंडेशन देते हैं और जो प्रेसिडेंट है वो अपॉइंट करती है। तो प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी हैं, वो इनको अपॉइंट करती है। तो याद रखिएगा सिलेक्शन पैनल पे बहुत डिबेट उठा हुआ है कि क्या सिलेक्शन पैनल में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि इंस्टेड ऑफ यूनियन मिनिस्टर यहाँ पे सीजीआई होना चाहिए, तो अभी उन्होंने बोला बट सरकार ने इसको बदल दिया और यहाँ यूनियन मिनिस्टर कर दिया है। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। महतारी, याद रखिए महतारी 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 वंदना योजना, याद रखिएगा महतारी वंदना योजना भी रिसेंटली लॉन्च की गई है। ये इंपॉर्टेंट स्कीम है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने खुद इनॉग्रेट किया इस स्कीम को। ओके, इंपॉर्टेंट हो जाती है कि स्टेट गवर्नमेंट की ये स्कीम जो है वो इनॉग्रेट की गई है। ऑप्शंस आपके सामने है। ये स्कीम है छत्तीसगढ़ की। ओके, अभी राज्य रिसेंटली आपने देखा होगा छत्तीसगढ़ में बीजेपी की गवर्नमेंट बनती है, छत्तीसगढ़ की स्कीम है। यहाँ पर हर वुमेन को याद रखिएगा जो कि मैरिड है, एलिजिबल जो भी इनके क्राइटेरियाज हैं उसमें अगर आप एलिजिबिलिटी में आते हो तो एलिजिबल मैरिड वुमेन को थाउजेंड रुपीज पर मंथ उनके अकाउंट पे ट्रांसफर किए जाएंगे। तो वुमेन एम्पावरमेंट का ये स्टेप है, वुमेन के अकाउंट में डायरेक्टली पैसे डालना। तो क्या आजकल हर स्टेट गवर्नमेंट ऐसे स्टेप्स कर रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। अभी आपने एक नया वर्ड सुना होगा, वन नेशन वन इलेक्शन, मतलब इसका एक शॉर्ट फॉर्म में हम कहते हैं साइमल्टेनियस इलेक्शन। ओके, जहां पर लोकसभा और विधानसभा का एक साथ इलेक्शन एक टाइम पर हो, इंस्टेड ऑफ आप देखते हैं अलग अलग टाइम पर होता है, फिर बार बार आचार संहिता लगती है, है ना, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगता है, काम नहीं कर पाते हैं, पैसे का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो उसी को देखते हुए वन नेशन वन इलेक्शन की बात की गई है। उसकी कमेटी बनाई गई थी सितंबर 2023 में, उस कमेटी ने अपना रिपोर्ट सबमिट कर दिया। ठीक है, आप देख सकते हैं तो द्रौपदी मुर्मू जी हैं, उनको रिपोर्ट सबमिट किया जा रहा है। तो मैंने पूछा इस कमेटी के चेयरपर्सन कौन है। Okay, this is an interesting question. इसे चेयरपर्सन जो थे वो फॉर्मर प्रेसिडेंट देश के, that is Ramnath Kovind जो है वो प्रेसिडेंट थे। उन्होंने बोला है कि वन नेशन वन इलेक्शन होना चाहिए। और इस कमेटी में और भी मेंबर्स थे, मैं बता दूं आपको, इसमें गुलाम नबी आज़ाद थे जो फॉर्मर एमपी रह चुके हैं, अमित शाह जी थे। ओके, तो बहुत लोग इससे मेंबर्स थे। और फाइनली उन्होंने बोला है कि येस, वन नेशन वन इलेक्शन होना चाहिए। अब देखते हैं 2029 में हो सकता है स्टेट में और केंद्र के जो लोकसभा के इलेक्शन वो एक साथ हों। ओके, देखते हैं उसके लिए सरकार को कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा। इसलिए तो मोदी जी का नारा है 400 पार, क्योंकि जब 400 होंगे तभी वो कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे अमेंडमेंट्स कर सकते हैं। ओके, अब इसमें डिबेट है वन नेशन वन इलेक्शन पे, that is a different thing, but अभी हम एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक्सरसाइज कटलेस एक्सप्रेस 2024 रिसेंटली अभी ऑर्गेनाइज हुई, इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया इस एक्सरसाइज में, मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, बहुत सारी कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं। कहाँ ये एक्सरसाइज हुई मैं बता दूं, कभी आपको घूमने का मन करे तो मॉरिशस के ऊपर अगर आप देखोगे तो ये कंट्री आपको देखने को मिलेगी, इसका नाम है सेशेल्स, याद रखिएगा। यहाँ पर ये एक्सरसाइज अभी रिसेंटली कंडक्ट की गई है और याद रखिएगा ये 26 फेब से 8 मार्च तक ये एक्सरसाइज कंडक्ट हुई थी। इंडिया की नेवल शिप आईएनएस तिर, याद रखिए आईएनएस तिर ने इसमें पार्टिसिपेट भी किया, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है और बहुत सारी कंट्रीज, अराउंड 16 कंट्रीज ने याद रखिएगा इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। This is again very interesting question. Again आप यहाँ पर प्लांट देख सकते हैं, बहुत सारी कार्स दिख रही होंगी और आपको ट्रेन दिख रही होगी यहाँ पर, बिल्कुल, क्योंकि इंडिया का पहला automobile in plant railway sliding project है, मतलब प्लांट के अंदर ही रेलवे बन गई है। ओके, तो इजीली लॉजिस्टिक बेटर होंगे। ये मारुति के साथ हुआ है। ओके, और ये गवर्नमेंट ने इसमें हेल्प की ऑफकोर्स। तो पहला automobile in plant sliding project कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? देन आप सोच सकते हैं कि स्टेट में होंगे। Yes, the correct answer option number C, that is Gujarat में। याद रखिएगा मारू और प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है मारुति सुजुकी का ये प्लांट में रेलवे स्लाइडिंग प्रोजेक्ट है। अब देखिए लॉजिस्टिक कितने बेटर होंगे, वो ज्यादा कार्स इजीली जा सकेंगी क्योंकि अब इन ट्रेन में इजीली आप कार्स को रख के ट्रांसफर कर सकते हैं एक प्लेस से दूसरी प्लेस। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है, अभी रिसेंटली सिप्री की रिपोर्ट आती है, ठीक है, उसमें पूछा गया है which country is a world's top arms importer between 2019 to 23। सबसे ज्यादा इंपोर्ट आर्म्स किसने किए हैं, रिपोर्ट अभी रिसेंटली आई है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है that is none other India. याद रखिए सबसे ज्यादा आर्म्स इंपोर्ट जो इंडिया कर रही है, सबसे ज्यादा कौन कर रहा है, इंडिया। और सिप्री का फुल फॉर्म बताता हूँ, Stockholm International Peace Research Institute है, ये बहुत डाटा देता है, इस डाटा के according India top arms importer है वर्ल्ड में। ओके चलिए, और 2019 से 23 की रिपोर्ट थी। चलिए नेक्स्ट है, in which state did prime minister Modi inaugurated Kochrab Ashram. याद रखिएगा कोचरब आश्रम इंपॉर्टेंट आश्रम है। जब प्राइम, जब हमारे महात्मा गांधी भारत आते हैं साउथ अफ्रीका से फर्स्ट टाइम, तो उन्होंने इसी आश्रम पे, आपको याद रखना है, इसी आश्रम उन्होंने स्टैब्लिश किया था फर्स्ट टाइम इसी आश्रम पे। तो ये आश्रम को अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इनॉग्रेट किया है। मैंने पूछा कहाँ पर है, तो नन अदर आप समझ सकते हैं गुजरात में ही होगा। करेक्ट आंसर सी है, गुजरात है। और टेंथ मार्च को इनॉग्रेट किया। टेंथ मार्च को आपको पता है वो दांडी मार्च भी स्टार्ट हुआ था, इंपॉर्टेंट इवेंट है दांडी मार्च। दांडी मार्च भी टेंथ मार्च को स्टार्ट हुआ था, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी ये क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा कि प्रित्जकर प्राइज 2024 किसने जीता है, ऐसा क्वेश्चन आएगा। ओके, मैं बता दूं किसने जीता है, तो नाम देख सकते हैं रिकिन याम, यामामोता। ओके, तो यामामोता जो है उन्होंने ही जीता है। तो ये तो ये क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, या तो ये आ सकता है जो रिकिन यामामोता है इन्होंने प्रित्जकर प्राइज जीता है, किस फील्ड में दिया जाता है।
ये डिफरेंट क्वेश्चन टाइप का क्वेश्चन हो गया, बट मेरा मानना है आपसे डायरेक्टली ये पूछ लिया जाएगा 2024 का प्रिट्जकर प्राइज किसने जीता है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन होगा, डिफिकल्ट क्वेश्चन भी होगा। ओके, इसको जीता है किस फील्ड में, आर्किटेक्चर की फील्ड में होता है, और जिसने जीता है उसका नाम जरूर याद रखना। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी recently national commission for schedule caste के नए चेयरमैन जो हैं वो अपॉइंट हुए हैं। तो who is the new chairman of national commission of schedule caste? Options आपके सामने हैं, उनकी इमेज यहाँ बनी हुई है, मोदी जी के साथ इमेज देख सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर जो है that is किशोर मकवाना। याद रखिए किशोर मकवाना जो है वो national commission of schedule caste के चेयरमैन बन गए हैं। ओके, अपॉइंटमेंट्स का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अभी नए चीफ मिनिस्टर बन गए हरियाणा के। ओके, और आपको नाम बताना है उनका, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शंस आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इनका नाम जो है, ठीक है, उनका करेक्ट नाम है याद रखिए नायब सैनी। याद रखिए नायब सैनी जो है वो नए सीएम हरियाणा के हैं। कमेंट बॉक्स में हरियाणा के गवर्नर कौन है, या मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कराओ कि नए गवर्नर, सॉरी नए गवर्नर बोलो, नए सीएम तो मैंने बता दिया, who is the governor of Haryana. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Who inaugurated India's first elevated eight lane expressway? याद रखिएगा इंडिया का पहला एलिवेटेड एट लेन एक्सप्रेसवे किसने इनॉग्रेट किया है? ठीक है, आप सोचेंगे किसने इनॉग्रेट किया होगा, सोचने की बात हो सकती है। देश के प्रधानमंत्री या तो प्रेसिडेंट, इन्हीं में से आपको लगेगा। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी नरेंद्र मोदी। और मैं बता दूं इस इंडिया का पहला एलिवेटेड एट लेन एक्सप्रेसवे का नाम है द्वारका एक्सप्रेस। ओके, जो कि हरियाणा से दिल्ली कनेक्ट करता है। अराउंड 29 किलोमीटर्स का है, जिसमें से अराउंड 19 किलोमीटर आप देखेंगे हरियाणा में है और 10 किलोमीटर जो है वो दिल्ली में लाई करता है, अप्रॉक्सीमेटली मैं आपको बता रहा हूँ। और इसका नाम है द्वारका एक्सप्रेसवे, इंडिया का पहला एलिवेटेड एट लेन एक्सप्रेसवे है, आपको याद रखना। प्राइम मिनिस्टर ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट ऑस्कर अवार्ड्स दिए गए 2024 के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऑस्कर अवार्ड 2024 जिसको आप एकेडमी अवार्ड्स भी कहते हैं। ओके, इसलिए तो मैं कह रहा हूँ ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखिए कितने सारे इंपॉर्टेंट MCQs आ रहे हैं इसमें। ठीक है, who won the best actor award at the Academy Awards, मतलब दैट इज ऑस्कर 2024, किसने जीता है? ओके, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, इसका करेक्ट आंसर है that is, याद रखिएगा मर्फी। याद रखिएगा किलियन मर्फी जो है ओपेनहाइमर के एक्टर हैं जिन्होंने ये अवार्ड जीता है, तो आपको याद रखना। और इस बार सबसे ज्यादा अवार्ड्स किसने जीता? ओपेनहाइमर ने अराउंड सेवन अवार्ड्स याद रखिएगा जीते हैं ऑस्कर के इस बार। तो ओपेनहाइमर इंपॉर्टेंट मूवी है, कभी टाइम मिले तो जरूर देखिएगा। ओके, और मर्फी भी बेस्ट एक्टर इसी मूवी के लिए उनको मिला है। ओके, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि यार बेस्ट ऑस्कर पिक्चर अवार्ड किसको मिला है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन कि किस मूवी को बेस्ट ऑस्कर पिक्चर अवार्ड मिला है, कौन बेस्ट मूवी रही है, तो देखो आपके सामने ऑप्शन मैंने बता दिया, ओपेनहाइमर ही होगा correct answer. Yes, correct answer option में ए है, दैट इज ओपेनहाइमर। ओके, मैं ऑस्कर पे एक अलग से वीडियो बना दूंगा, बट ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको मैं जरूर कवर करता हूँ। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 इंपॉर्टेंट है।
इस लेडी का नाम आप कैसे भूल सकते हो? Because she won seventy first Miss World title और ये टाइटल का फाइनल भी इंडिया में हुआ था, इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, और जीता है क्रिस्टलिना पिजकोवा ने। ओके, तो क्रिस्टलिना पिजकोवा जो है seventy first Miss World title इन्होंने जीत लिया है। किस कंट्री से बिलोंग करती हैं और इंडिया में इवेंट हुआ है, क्वेश्चन डन है। मैं आपको बता रहा हूँ ना, इस बाहर के मुझे एमसीक्यू तो ऐसे लगे हैं कि सारे एग्जाम में यही से आ रहे हैं, ये करके जरूर चले जाना भाई, ये जिस जिसने मिस कर दिया है समझ जाओ उससे सब मिस कर दिया है। ओके, मेरी पुरानी Current Affairs ये मिस किया है तो पुरानी Current Affairs तो ठीक है, बट ये मिस किया तो गया आपका, ठीक है। तो याद रखिएगा सेवेंटी फर्स्ट मिस वर्ल्ड टाइटल किसने जीता है, मैंने नाम बता दिया है। ये किस कंट्री से बिलोंग करती है? बिलोंग करती है चेक रिपब्लिक से। Option number D is the correct answer. Okay, next question, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In the state of India the world largest twin lane tunnel, क्या है? ट्विन लेन टनल इनॉग्रेट की गई है और ये टनल का नाम है सेला टनल। क्या देखिए एस ई एल ए, ठीक है, S E L A Sela tunnel, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टनल है। ये कहाँ इनॉग्रेट किया मोदी जी ने? चाइना परेशान हो गया ये टनल बनते ही। इसका करेक्ट आंसर है Arunachal Pradesh. D is the correct answer, मैं आपको बता देता हूं। याद रखिएगा सेला टनल है, इसको B R O that is border road organisation ने याद देखिए कंस्ट्रक्ट किया हुआ है अराउंड थर्टीन थाउजेंड फीट पे। याद देखिए सेला टनल थर्टीन थाउजेंड फीट पर है और ये टनल जो है वो तेजपुर से तवांग को कनेक्ट करती है, near L that is near line of actual control, L O that is L A C आप कह सकते हो, line of actual control with China. इसलिए चाइना परेशान इस टनल बनने से। ओके, तो चाइना तो परेशान होता है, चाइना, चाइना तो ये भी कहता है अरुणाचल प्रदेश उसका पार्ट है। ओके, तो चाइना को क्यों अच्छा लगेगा इंडिया अगर ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर में अरुणाचल प्रदेश में इतनी डेवलपमेंट करेगा तो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Who has been recently honoured with Miss World Humanitarian Award? Okay, और ये अवार्ड जो दिया गया है, ठीक है, मैं इनकी इमेज के सामने आ गया हूँ, इसमें आप देख ना पाओ, ठीक है। ये अवार्ड जो दिया गया है ये मिस वर्ल्ड टाइटल के टाइम पर ही दिया गया और ये दिया गया है नन अदर देन नीता अंबानी। आप इमेज देख सकते हैं, नीता अंबानी को अवार्ड मिला है। आजकल इनकी शादी जो प्री वेडिंग हुई है वही बहुत न्यूज में चल रही है, तो नीता अंबानी को मिला। मैंने बताया ना इस बार वर्ल्ड टाइटल जो हुआ है वो इंडिया में ही हुआ है और इनको ये अवार्ड दिया गया है। Okay, next, this is interesting question, जल्दबाजी में लोग गलत मार्क कर देते हैं। फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं। अब आपसे अभी आपने कहेंगे सर ये क्वेश्चन आपने लास्ट टाइम भी कराया था। भाई मैंने वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पूछा था, ये प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान पूछा क्योंकि अभी अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। तो जल्दबाजी में गलत मार्क कर, मार्क मत कर देना। करेक्ट आंसर है आसिफ अली जरदारी। ओके, तो जल्दबाजी में लोग गलत मार्क करते हैं इसलिए मैं बता रहा हूं। अब आप मुझे बताइए who is the prime minister of Pakistan जो अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं। ओके, तो यहां पर correct answer option number B है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अभी which country has become the new member of the military alliance NATO? अभी नाटो का नया मेंबर बन गया, बहुत न्यूज में भी है वो मेंबर, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, ब्राजील, यूएई, ये सब ऑप्शंस हैं, बट करेक्ट आंसर है स्वीडन। तो now Sweden is also the member of what? That is NATO, North Atlantic Treaty Organisation, जिसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ओके, आप मुझे बताइए स्वीडन, स्वीडन की कैपिटल क्या है? Let's find out Sweden's capital. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ। अभी किस कंट्री के साथ इंडियन कोस्ट गार्ड ने ऑर्गेनाइज किया है सी डिफेंडर 2024?
With which country with the Indian Coast Guard organise Sea Defender 2024? इसके साथ क्या बता दूं, पोर्ट ब्लेयर में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है और ये हमने कंडक्ट की है यूएसए के साथ। ओके, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, दैट इज यूएसए। 9 से टेंथ मार्च के अराउंड ये यूएसए के साथ हमने पोर्ट ब्लेयर में ऑर्गेनाइज की है। ओके, नेक्स्ट, ये मोदी जी ने इसका रील बना के डाला था, बड़ा वायरल भी हुआ। भारत शक्ति एक ज्वाइंट एक्सरसाइज हुई तीनों आर्मी की, हमारी इंडिया की एयरफोर्स भी थी, आर्मी भी थी, याद है कि नेवी भी थी। ऑर्गेनाइज का नाम था भारत शक्ति और ये एक्सरसाइज कहाँ कंडक्ट की गई है, इससे पाकिस्तान बड़ा टेंशन में आ गया है। ओके, आप देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी यहाँ पर बड़े ही हीरो बन के उन्होंने अपनी रील बनाई हुई है, बड़ा रील भी वायरल हुआ है। तो करेक्ट आंसर जो एक्सरसाइज ऑर्गेनाइज हुई है, ये हुई है जैसलमेर राजस्थान में। ओके, तो याद रखिएगा जैसलमेर राजस्थान एशिया का लार्जेस्ट फील्ड फायरिंग रेंज है जो कि जैसलमेर में है और वहां पे एक्सरसाइज कंडक्ट की गई ट्वेल्थ मार्च को। अगेन ओके, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रिसेंटली प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने अभी नॉमिनेट किया राज्यसभा के एक मेंबर को। किसको नॉमिनेट किया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत न्यूज में चल रही है। इनके जो जमाई राजा हैं, ठीक है, वो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं ऋषि सुनक, और इनका नाम है नन अदर देन सुधा मूर्ति। इन्फोसिस के फाउंडर नारायण मूर्ति की वाइफ है सुधा मूर्ति, ये भी बहुत न्यूज में रहती हैं। रिसेंटली ऐसे अच्छे लोगों को लाना चाहिए, ऑफकोर्स राज्यसभा में इनकी भी जरूरत है। नॉमिनेटेड मेंबर्स आपको पता होगा, ट्वेल्व मेंबर्स जो होते हैं वो प्रेसिडेंट नॉमिनेट कर सकता है। तो Sudha Murty has been nominated as Rajya Sabha member. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। When is International Women's Day celebrated every year? Women's Day कब सेलिब्रेट करते हैं? ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सेलिब्रेट करता है हम th March को, ठीक है। मेंस दिवस भी सबको पता हो जी, सब वुमेन्स डे को जरूर याद रखते हैं, मेंस डे को कोई याद नहीं रखता है। चलो कमेंट बॉक्स में बताओ इंटरनेशनल मेंस डे हम कब बनाते हैं, शायद किसी को भी वो दिन याद नहीं रहता। वुमेन्स डे में इतनी सारी अनाउंसमेंट्स भी होती हैं, बट मेंस डे में मैंने आज तक कोई अनाउंसमेंट नहीं सुनी है। ओके, लड़कों के लिए भी कुछ करना चाहिए। ओके, तो वुमेन्स डे का th March को सेलिब्रेट किया था। इस बार की थीम जो थी वो थी invest in women accelerate progress. याद रखिएगा, invest in women accelerate progress जो है इस बार की थीम थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अभी प्राइम मिनिस्टर ऑफ भूटान जो है वो अभी इंडिया के विजिट में थे। ओके, उनकी इमेज आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसलिए मैंने क्वेश्चन पूछ लिया है कि अभी प्राइम मिनिस्टर ऑफ भूटान क्यों है, क्योंकि वो इंडिया की अभी याद रखिएगा किस पे थे, दैट इज विजिट पे थे। करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, दैट इज तेंशिंग टॉपगे। याद रखिएगा, मैं लिख भी रखा, देखिए फाइव डे विजिट में थे इंडिया में, इसलिए एग्जाम के लिए important question. Okay, next, Citizenship Amendment Act 2019, अब आपको पता है इसका नोटिफिकेशन पब्लिश हो चुका है, नाउ ये अब लागू हो चुका है। सीएए आप लोग बहुत दिनों से डिमांड करें इस पर भी एक वीडियो बनाया जाए, बिल्कुल मैं सीए पे एक वीडियो बनाऊंगा एमसीक्यू फॉर्म में, इसमें एग्जाम में जो क्वेश्चन आ सकते हैं ना वो आपको बने और इसके टॉपिक को भी समझाऊंगा। ओके, बट मैंने ऑलरेडी वैसे अपने पुराने जो मेरे पेड कोर्सेज है वहां मैंने सीए पढ़ा रखा है पॉलिटिकल लेक्चर्स में, बट स्टिल आप चाह रहे हो तो मैं एक बार और लेक्चर बना दूंगा। ओके, ये सीए का पर्पस क्या है, तो इसका पर्पस है option number B, to grant an Indian nationality to non Muslim migrants. Okay, From Pakistan, Bangladesh and Afghanistan. Okay, non Muslim migrant, Muslim नहीं होने चाहिए तो आपको इंडियन सिटीजनशिप मिल सकती है, बट इसमें एक डेट रखी गई है, इस डेट तक ही जितने आए होंगे उनको सिटीजनशिप दी जाएगी। तो सब मैं आपको पढ़ाऊंगा, 2014 डेट है वैसे, बाकी चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा इस टॉपिक के बारे में डिटेल। अभी correct answer option number B है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है French Open men's double badminton title 2024। ऐसे क्वेश्चन मैंने बहुत देखे हैं यूपी पीसीएस में, है ना, स्टेट की जो सर्विसेज होती है वहां बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। जेके जम्मू एंड कश्मीर में, उड़ीसा के पीसीएस में, उड़ीसा के एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन बहुत आएंगे। ओके, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, स्टार लगा लो, ठीक, क्योंकि डिफिकल्ट क्वेश्चन माना जाएगा। इसको जीता है सात्विक और चिराग ने। इन दोनों को अभी रिसेंटली आपने सुना होगा खेल रत्न भी मिला है। ओके, तो याद रखिएगा ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी इन दोनों को मिला है। सात्विक और चिराग को इन्होंने French Open men's double badminton title 2024 भी जीता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Which company launch India's first UPI led QR stack for enterprises? Okay, मतलब इंडिया का पहला यूपीआई लेड क्यूआर है, क्यूआर कोड आप यहां पर देख सकते हैं, क्यूआर कोड है, ठीक है, स्टैक फॉर इंटरप्राइजेस के लिए लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? ऑप्शन है आपके सामने। ऐसा क्वेश्चन बैंकिंग में बहुत देखे जाते हैं, ओके, अदर एग्जाम से भी आ सकते हैं क्योंकि इंडिया का फर्स्ट है। इसका करेक्ट आंसर है option number C, Razorpay. Okay, तो रेजर पे ने लॉन्च किया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। उन्नति 2024, ये अभी बहुत न्यूज में है, उन्नति 2024 स्कीम। ये स्कीम जो है नॉर्थ ईस्ट में मैन्युफैक्चरिंग एरियाज में, याद रखिएगा इंडस्ट्रीज एरियाज में डेवलपमेंट की बात कर रही है। इसमें वहां पर डेवलपमेंट हो, वहां पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। तो मैंने पूछा कौन सी मिनिस्ट्री जो है वो उन्नति 2024 को इंप्लीमेंट कर रही है। फुल फॉर्म है उत्तर पूर्व ट्रांसफॉर्मेटिव इंडस्ट्रियलाइजेशन स्कीम 2024। स्कीम की आप यहाँ पर मिनिस्टर देख सकते हैं पीयूष गोयल हैं। करेक्ट आंसर है ministry of commerce and industry. Okay, again a very important question. Okay, next question में आते हैं। What is the name of world largest literary festival जो कि साहित्य एकेडमी ऑर्गेनाइज कर रही है, जो अभी march 2024 में न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज हो रहा है, उसका नाम क्या है? क्योंकि वर्ल्ड का लार्जेस्ट है लिटरेरी फेस्टिवल, इसलिए इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन देखिए, साहित्य महोत्सव। आप जनरली दें बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑप्शन में ए लगा देंगे, नाम अच्छा है ना साहित्य महोत्सव, बट ये आंसर नहीं है। इसका करेक्ट आंसर है साहित्योत्सव। याद रखिए साहित्योत्सव जो है वो करेक्ट आंसर है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में सी है। तो जल्दबाजी में आपको मार्क गलत नहीं कर देना है। इलेवेंथ मार्च से सिक्सटीन मार्च तक वर्ल्ड का लार्जेस्ट लिटरेरी फेस्टिवल जो है वो ऑर्गेनाइज हो रहा है। Okay, next CISF central industrial security force, आपने सुना होगा ना। सीआईएसएफ का रेजिंग डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? एनुअली, मैं आपको बता दूं टेंथ मार्च को। याद है कब सेलिब्रेट किया जाता है? When is the CISF raising day celebrated? Tenth March, but celebrate किया गया ट्वेल्थ मार्च को, ऑफकोर्स, इसलिए कंफ्यूज मत होना। करेक्ट आंसर इसका बी है, that is tenth March, but याद है रेजिंग डे टेंथ मार्च को होता है, ठीक है, बट ट्वेल्थ मार्च को भी 2024 में भिलाई में सेलिब्रेट किया गया, बट होता कब है वो important, that is tenth March. Okay, next, which city is set to receive India's first driverless metro train? क्या बात है, ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन कहां पे होने वाली है? ये वहां होने वाली है जहां पर पानी की कमी है, जिस सिटी में आपने सुना होगा वाटर क्राइसिस है, जिसकी टीम फाइनल पहुंच चुकी है, पहुंच चुकी है कि जीत चुकी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। और करेक्ट आंसर है बेंगलुरु, याद रखिएगा। तो करेक्ट आंसर है Bengaluru, option number B. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट है मिसल्स और रुबेला चैंपियन अवार्ड, ठीक है, किस कंट्री को अवार्डेड हुआ है? Measles and rubella champion award important है, किस कंट्री को अवार्ड हुआ है, और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया को मिला हुआ है, तो करेक्ट आंसर सी है। इसमें मैं बता रहा हूँ, याद कर लेना, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अवार्ड याद रखिए यूएसए में वॉशिंगटन डीसी में अवार्ड दिया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट। अब देखिए, अब आप हम जैसे टीचर हो सकता है आपको फ्यूचर में ना मिले मे बी, क्योंकि अब आ चुके हैं ऐसे टीचर, एआई टीचर। का नाम रखा गया Iris, the first generative AI teacher है जो स्कूल में इंट्रोड्यूस किए गए हैं। ओके, और बहुत जब मैं ये मैंने वीडियो ये मैंने पोस्ट डाला था तो लोगों ने कमेंट किया कि सर स्टूडेंट्स भी अब आप एआई वाले डाल दो, ठीक है, जब टीचर्स आपने एआई वाले डाल दिए हैं तो इसका नाम है आयरिस। किस स्टेट ने इसको लॉन्च किया है? ऑप्शन आपके सामने, कौन स्टेट हो सकता है इतना इनोवेटिव? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में D, that is Kerala state. तो D is the correct answer. Okay, Iris इसका नाम है, ये आपको याद रखना है। और कर्नाटका में, सॉरी केरल में इसको लॉन्च किया गया है। Okay, AI teacher. Okay, next question आता है, which Indian state to launch the first government owned OTT platform? इसका नाम मैं बता दूं, रखा गया सी स्पेस। आप यहां पर नाम देख सकते हैं, सी स्पेस नाम रखा गया है। कौन सी गवर्नमेंट लॉन्च करी अपना खुद का ओटीटी प्लेटफॉर्म? तो ऑफकोर्स कौन होगी? ये भी answer that is option number A, Kerala. Okay, तो केरल लॉन्च करी, देख सकते हैं यहाँ पे नाम जो है सी स्पेस रखा गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपॉइंटमेंट पे आता है। नया president of Paralympic committee of India कौन अपॉइंट हुए हैं? उनकी इमेज मैंने यहाँ पर बना रखी है, याद रखिएगा। इनका नाम है देवेंद्र झाझरिया। ओके, देवेंद्र झाझरिया नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया के, पैरालंपिक गोल्ड मेडलिस्ट रह चुके हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट आप देख सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी आपको दिख रहे होंगे इस ब्रॉन्ज स्टेचू के साथ। ये ब्रॉन्ज स्टेचू है आहोम डायनेस्टी के जनरल की, लचित बोरफुकन, याद रखिए दैट इज लचित बोरफुकन, नाम देख सकते हैं, दैट इज लचित बोरफुकन, ठीक है। अभी रिसेंटली अनवील की गई, इन्होंने मुगल्स के अगेंस्ट बहुत फाइट की थी, बहुत इंपॉर्टेंट, असम का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इनॉग्रेट की है और ये इमेज, ये स्टेचू कहाँ इनॉग्रेट की गई? करेक्ट आंसर जो असम से बहुत बच्चे देख रहे हैं वो करेक्ट आंसर इसका असम है। असम में जोरहट डिस्ट्रिक्ट में याद रखिएगा इसको अनवील किया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, at the end of decade 2014 to 2024 the position India achieve in terms of global mobile phone, याद रखिएगा प्रोड्यूसिंग प्रोडक्शन, मतलब ग्लोबल मोबाइल फोन प्रोडक्शन में इंडिया की रैंकिंग क्या है एक डिकेड में देखा जाए, at the end of the decade तो इंडिया की रैंकिंग क्या रही बता दूं। इंडिया की रैंकिंग फर्स्ट है, सेकंड है, फोर्थ है, सिक्स्थ है, क्या है इंडिया की रैंकिंग है? करेक्ट आंसर ऑप्शन में D, second ranking. Okay, again a very interesting question. India world largest producer, second largest producer है डिकेड में, तो इंडिया में फोन्स तो लोग बहुत है, तभी तो हम लोग वीडियोस बना रहे हैं, इसमें आप वीडियोस को देख पाए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, best airport title in Asia Pacific for sixth consecutive year, ठीक है, किस एयरपोर्ट को Secured the best airport title in Asia Pacific for six consecutive year? और इसका करेक्ट आंसर है option number C, Indira Gandhi International Airport. Okay, तो ये करेक्ट आंसर ऑप्शन में क्या, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आप देख सकते हैं, prestigious title best airport in Asia Pacific for the sixth consecutive year, highlighting its consistent commitment to excellence in providing top-notch services to the passengers. तो कौन सा बना है सिक्स कंसेक्यूटिव ईयर में? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अब सबको पता ही एयरपोर्ट कहाँ है, that is at New Delhi. Okay, next question है और लास्ट क्वेश्चन है। अब आपने देखोगे सारे एमसीक्यू बड़े इंपॉर्टेंट है, मजा आया होगा, टाइम भी कब कट गया होगा पता भी नहीं चला होगा। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च किया है, launch during an event organised by Ministry of Social Justice and Empowerment organise किया और प्राइम मिनिस्टर ने एक चीज लॉन्च की है। वो क्या लॉन्च की है जो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट ने वो इवेंट ऑर्गेनाइज किया था? नमस्ते, पीएम सूरज पोर्टल, आयुष्मान हेल्थ कार्ड या पीएम अजय, क्या लॉन्च किया है? इसका करेक्ट आंसर है पीएम सूरज पोर्टल। अब आप कहेंगे क्या है, बता दो, फुल फॉर्म बता दो पीएम सूरज पोर्टल का। पीएम सूरज पोर्टल का फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान एंड रोजगार आधारित जन कल्याण पोर्टल, ये फुल फॉर्म है। Ministry of social justice empowerment ने ऑफ कोर्स इवेंट किया था जहां पे इसको लॉन्च किया गया है और इस पोर्टल का काम है कि क्रेडिट सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट देना, कितने को, वन लाख एंटरप्रेन्योर्स जो हैं, याद रखिए उनको हेल्प करना, जो डिसएडवांटेज कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, याद रखिएगा उनको हेल्प करना है, उसमें उनका सोशल इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट हो सके, उसके लिए पीएम सूरज पोर्टल लॉन्च किया गया है। डायरेक्ट क्वेश्चन ये आपको देखने को मिलेगा। याद रखिएगा ये जो मैं सीरीज कराया हूँ ना, ये वीकली वाली, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर यहाँ तक पहुंच गए हो पता भी नहीं चला होगा, मैंने सारे क्वेश्चन आपको डिस्कस करा दिए और एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे आएंगे। ओके, अगर आपको इनिशिएटिव पसंद आया हो, याद रखिएगा जहां मैंने बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लेके आया हूं, टू द पॉइंट डिस्कशन किया है, कोई भी फालतू डिस्कशन नहीं किया, आपका टाइम सेव किया है। If you want to donate to us for the growth of the channel, ये हमारा क्यूआर कोड है, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। You want to contribute to us, आप कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। याद रखिएगा अगर आप हमें कंट्रीब्यूट करेंगे, हम ऐसे ही लेक्चर्स बनाते रहेंगे आपके लिए और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स आते रहेंगे। याद रखिएगा टू द पॉइंट डिस्कशन है जहां पर कोई भी टाइम पास नहीं है। जनरली आप देखें, आप बहुत सारे यूट्यूब को फॉलो करते होंगे चैनल्स को, यहाँ पर daily current affairs बनाते हैं और daily current affairs पढ़ते पढ़ते दो दो घंटे के एक एक current affairs एक एक दिन का होता है। आई थिंक आप इतना टाइम current affairs में दे रहे हो, इससे अच्छा आप वीकली देखो, यहाँ पर आपको हर चीजें मैं प्रोवाइड करूंगा। ओके, याद है current affairs आपने कर ली। ओके, अब आप कहेंगे sir polity, history, geography, economics, environment, science, इस सबका क्या होगा, इन सबका भी सोल्यूशन आप दीजिए। तो बिल्कुल मेरे नोट्स हैं, Handwritten Notes. कौन से नोट्स हैं? Handwritten Notes हैं, आपके घर में कुरियर हो जाएंगे। याद रखिएगा नोट्स के साथ साथ उसकी क्लासेस भी मिल जाएंगी, कंप्लीट पैकेज है 14 बुकलेट्स का। याद रखिएगा इन नोट्स को अगर आपको बाय करना है, क्लासेस को आपको लेना है, मुझे व्हाट्सएप करिए, नंबर मेंशन है।
डायरेक्टली Application से भी बाय कर सकते हो, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है ये। और अगर आपने ये ले लिया और current affairs की क्लासेस कर ली, एग्जाम नहीं रुक रहा है आपका, एग्जाम के लिए सीरियस हो जाओ, टाइम कम बचा है। याद रखिएगा if you are going to take those notes, अगर आपके इतने पैसे नहीं है, आप क्लासेस नोट्स नहीं ले सकते हो, टाइम नहीं है, आप सॉफ्ट कॉपी बाय कर सकते हो, सॉफ्ट कॉपी भी अवेलेबल है। बट याद रखिएगा नोट्स को जरूर पढ़ें, क्लासेस को जरूर देखें, और याद रखिए इनकी भी क्लासेस मेरे Application में अवेलेबल है सारी। और आप ये सब करते हो तो आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा, और एक बार एग्जाम क्वालिफाई हो गया तो आपकी मेहनत, याद रखिएगा आप जो तैयारी कर रहे हो आपका एग्जाम निकल जाएगा। ओके, याद रखिए सारी चीज़ आपको मेरे Application मिल जाएगी, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, सारी चीज़ आपको वहाँ पर अवेलेबल होगी। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, याद रखिएगा कंप्लीट गाइडेंस के साथ मैं प्रिपरेशन कराऊंगा आपकी। यूपीएससी प्रिपरेशन करोगे तो अदर एग्जाम्स तो आपके निकल ही जाएंगे। ओके, अदर एग्जाम्स के लिए भी आपको General Studies चाहिए, उसके भी कोर्सेज अवेलेबल हैं। कॉन्टैक्ट करिए, मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, मैं आपको तुरंत रिप्लाई करूंगा। कोर्सेज को बाय करिए और एग्जाम को एक अटेम्प्ट में क्लियर करिए। ओके, ज़्यादा बड़ी स्कीम मत बनाइए कि पाँच साल तक आप तैयारी कर रहे हो, कम टाइम पे जल्दी एग्जाम क्रैक करना है तो आपको हमारे साथ जुड़ना पड़ेगा। याद रखिएगा हम आपको गाइड करेंगे, सारी आपकी हेल्प करेंगे। ओके, लेक्चर कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। बहुत मेहनत से हम लेक्चर्स बनाते हैं और आपके प्यार इस तरह ही मिलता रहे। आप वीडियो को लाइक करते रहें, वीडियो को शेयर करते रहें। हम ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस आपके सामने लाते रहेंगे, ऐसे इंटरेस्टिंग पॉइंट्स पर वीडियो बनाते रहेंगे। आप कौन से पॉइंट पर चाहते हो हम लेक्चर बनाएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। जो मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं याद हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट वो भी करके जाओ। ये लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और हो सके तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, क्योंकि ये लेक्चर होने वाला है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके कमिंग एग्जाम में। अब आप देखिएगा जब एग्जाम हो जाएगा, इसमें कमेंट सेक्शन आके पढ़िएगा कितने सारे स्टूडेंट्स के एग्जाम में सिर्फ इसी लेक्चर से क्वेश्चंस आएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।